बार-बार पेट में गैस बनती है, बार-बार एसिडिटी हो जाती है, खुब ढकारे आती हैं और सीने में तेख जलन होता है तो सिर्फ एक चमच इस चूरन का खा लेना और फिर देखना 5 मिट में कैसे ये सभी परिशानिया गायब हो जाती है नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारी चैनल सरल घरेलू नुस्खे में दोस्तो ये तो आप सभी ने सुना होगा कि सभी बीमारियों की शुरुआत हमारे पेट से ही होती है यानि कि अगर हमारा पेट खराब रहेगा तो तरह तरह की बीमारी आने में समय नहीं लगेगा शुगर, ब्लेड पेशर, थाइरोइट, लिवर की खराबी, खून की कमी, कमजोर शरीर और इसकिन डिजीज ये सभी बीमारियां आपको जिन्दगी में कभी नहीं होगी अगर आपकी पाचन क्रिया अच्छी रहेगी तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चूरन के बारे में बताऊंगा जिसे आप अपने घर पर आसानी से तयार कर सकते हैं ये चूरन सस्ता होने के साथ ही साथ बेहती जादा कारगर रहेगा पेट से जुड़ी इन सभी समस्याओं को समाप्त करने के लिए तो आए बिना किसी देरी के इस नुस्खे को जान लेते हैं दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 25 ग्राम खड़ा धनिया दोस्तो हम एक ऐसा चूरन बनाने जा रहे हैं जिसमें आपको सही मात्रा का ध्यान देना बेहती जरूरी होगा तो ध्यान दीजेगा मैंने यहाँ पे 25 ग्राम खड़ा धनिया लिया है इसके बाद आपको चहिए होगा 25 ग्राम जीरा इसके बाद आपको चहिए होगा 10 ग्राम सोंट का पाउडर जो लोग diabetes के patient नहीं है वे लोग इसमें 10 ग्राम मिश्री भी मिला सकते हैं लेकिन ध्यान रखिएगा कि मिश्री सुध होनी चाहिए दोस्तों सबसे पहले आपको जीरे और धनिये को हलका सा भून लेना है इसके बाद इसे mixी में बारीक पीस लेना है जब इसका बारीक चुरन तयार हो जाए तब हम इसे किसी खाली कटोरी में निकाल लेंगे इसके बाद अब हम इसमें मिलाएंगे 10 ग्राम सोंट का पाउडर या फिर यूँ समझ लीजिए 2-5 चमच हम इसमें सोंट का पाउडर भी मिला लेंगे इसी के साथ हम 2-5 चमच पीसी हुई मिश्री भी मिला सकते हैं लेकिन ध्यान रखिए जसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मिश्री का प्रियोग आप तभी करेंगे जब आपको डाइबिटीस के परशानी नहीं रहेगी इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और बस ये चूरन तयार हो जाएगा अब इसका प्रियोग आपको करना कैसे है ये भी समझ लीजे नुस्तो सुबा दोपहर शाम तीन टाइम आपको इस नुस्के का प्रियोग करना होगा सुबा का नास्ता करने के आदे घंटे के बाद आप इस चूरन को खा लीजे हलके गुनगुने पानी के साथ अगर आप इसे खाएंगे तो ये और भी ज़दा फायदिमंद रहेगा इसी तरीके से आपको दोपहर का खाना खाने के बाद और रात का खाना खाने के बाद इस नुस्के को आदे घंटे के बाद एक चमचिसका खा लेना होगा इस नुस्के के प्रियोग से आपको सिर्फ 5 मिनट में ही पेट से जुड़ी सभी परिसानी से चुटकारा मिलेगा पेट में बार बार गैस नहीं बनेगी, सीने में जलन नहीं होगी, बार बार डकारे नहीं आएंगी और खाना भी अच्छी तरीके से पचेगा दोस्तों ये थी आज की जानकारी, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेर कीजिए, साथ ही हमारे इस यूटियोब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप ऐसे ही हेल्थ से रेलेटेड वीडियो मिस न कर पाएं तो दोस्तों मैं मिलता हूँ कल आप से एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार